नमस्कर दोस्तों आपका बहुत बहुत प्रेस शेक्टर के सेर बारे में आपके सेर के सेर के बारे में आउर सेक्टर में हाई अगर आपको गिरामटे मिलता है जरूर रायर करना चाहिए market में कभी भी correction हो रहा है market में करेक्षstore Canous के हैं लुई आपको प्राइस और देखने मिले गा तो वैसे में आपको इसको सच्टे भैलिशन पर मिलता है तो एक इन्वेश्टर का काम होता है असले बाया करना और अगर अगर आप तो भी स्टॉप लोस बाय करने चाहिए यॉविस competitors सब्लिख सब्सकर कब आप investing के लिए buy करेंगे तो दोस्तों ये देखते हैं ये daily chart है हमारा और ये 21 day का 21 day का DMA है तो ये 21 DMA है और देख साते हैं इसमें अभी मतलब जो गिरावट continue है क्योंकि ये 21 DMA के नीचे चल दा है तो इसमें correction अभी जारी है जबकि हमारा market लगातार uptrend में है, market में काफी तेजी देखने मिला लेकिन इस stock में अभी correction phase में है correction mode में है और ये stock देखते हैं अपना जो all time high है 1145 वहाँ से लगातार correct हो रहा है और अभी आपको काफी मतलब अपने all time high से 200 उपीज कम price पे मिल रहा है लेकिन जैसे इसका weekly chart करते हैं और मंतले chart करते हैं तो आप देखते हैं stock लगातार uptrend में था और कितना solid इसका chart है देखते हैं, यहां से आप देखेंगे तो काफी पीछे से, मतलब 2018 से ही stock लगातार uptrend में और अच्छे uptrend में है या आप यहां से भी 2019 से अक्टूबर से भी देखते हैं यह लगातार uptrend में है थोड़ा बहुत सार्प करेक्शन कभी-कभी इस stock में आया लेकिन 21 DMA को लगातार यह support किया है और अपना देखते हैं लगातार uptrend continue रखा है weekly chart पे मंतली chart पे देखेंगे तो यह आपको कभी भी weakness दीखेगा ही नहीं इसके chart में तो मंतली chart का प्रयोग हम तब करते हैं जब हम 3 साल, 4 साल, 5 साल के time horizon में देखते हैं अभी यह stocks पिछले एक साल से ही अब trend में है और यह stock फिर से ही अगर यहाँ 21 DMA के support लेता है यहाँ पर RSI भी देखते हैं divergence दीखा रहा है RSI पर भी आपको divergence के लिए है पूरी तरह से नतर इसका जो slope है RSI का नीचे की ओड है यहाँ से भी आप देख सकते हैं कि RSI भी काफी नीचे चल रहा है तो जैसे यहाँ RSI भी support लेता है अगर आप 60 पर तो यह 60 के level को break कर रहा है 40 पर अगर support लेता है तो आप वहाँ से support लेनी के बाद जैसे आप उपर की और move दिखाए तो आप वहाँ पर मतलब इसमें position बना सकते हैं तो इस तरह से आपको इसमें position बनाना है इसका जो levels हो गया आपको 21 DMA पर अप ले सकते हैं या ऐसे ही अगर हम price wise के हैं तो अभी यह जो है यहाँ पर support लेनी के कोशिस कर रहा है अगर आपको यह 900 पर support लेता है तो यहाँ पर back करेंगे या 900 के नीचे मतलब अगर यह weekly chart पर 21 DMA को break करता है फिर आप थोड़ा सा wait करिए इसके correction का मतलब जो भी invest करना चाहते हैं और थोड़े थोड़े quantity में invest करते रहिए अगर आपको 100 stock लेना है तो 5 stock यहाँ पलेंगे और correction होता है तो 5 stock वहाँ पलेंगे इस तरह से average रूप से आपका एक अच्छे price level पाप का investment होगा जो की काफी अच्छा होगा उपर की मतलब बात करें target का तो यहाँ से अगर all time high को cross करता है तो यहाँ से अगर all time high को cross करता है तो अच्छा momentum आपको देखने मिल सकता है फिर 1500 का level होगा 1500 से उपर जाता है तो 2500 का होगा इस तरह से जैसे उपर का momentum कभी दिखाता है तो stop loss को उपर बढ़ाती चलना है तो दोस्तों यह होगा टेकनिकल चार्ट पर stocks काफी मतलब अभी bullish दिख रहा था लेकिन अभी कुछ दिनों से इस stock में काफी correction है फार्मा सेक्टर के सारे stock में क्योंकि फार्मा सेक्टर सारे stock काफी move कर चुके है और यहां पर देशने लगातार इसका यहां पर daily chart पर देखेगा downtrend बना हुआ है जैसे कहीं पर मतलब सपोर्ट लेता है सपोर्ट रेनी के बाद अब ट्रेंड में आता है तो दोस्ते अब हम जानेगी जैवी chemicals के फंडा मिन्टस के बारे में तो सबसे पहले हम valuation पर क्लिक करते है कंपनी का valuation क्या है तो कंपनी का market cap है 7200 क्रोर मतलब एक छोटा सा मतलब जो के है small cap company है small cap company है और यहां कह सकते हैं कि mid cap company है क्योंकि market cap थोड़ा small cap से ज़्यादा हो चुका है dividend yield की बात करें तो यहां पर dividend yield देख लिए 1.17% है इतना ज़्यादा stock move करने के बाद आपको dividend yield काफी सांदार दीख रहा है 1% के आसपास और यहां पारनिक पर से देखे 39 rupees है face value 2 का है और ज़्यादा आप जानना चाहते हैं dividend के बारे में bonus share के बारे में तो आप कारपोरेट एकसन पर जाएए यहां पर dividend पर क्लिक करजिए 2020 में 2 बार दिया है 19 में 1 बार 18, 17 एक बार bonus पर क्लिक करके bonus के बारे में जा सकते हैं बहुत पहले कंपनी बोनस दिया है इधर कुछ हाल फिलाल में नहीं दिया है लेकिन stock split हुआ है 10 rupees face value 2 में 2005 में तो काफी बहतरीन है जब आपको stock split या bonus मिलता है तो उससे आपका number of share काफी multiply हो जाता है उसका बार आप financial पर क्लिक करेंगे कंपनी के financial को देखना काफी important होता है कंपनी का जो financial है क्या improve हुआ है sales improve हुआ है profit improve हुआ है या नहीं इन सब बातों को जानना काफी ज़रूरी होता है यहाँ पर sales देख लिजिए अभी 2016 में था 1200 क्रोर का और 2020 में हुचका है यहाँ पर देखते है sales अलगए 1800 क्रोर का तो sales काफी improve हुआ है profit देख लिजिए 161 क्रोर का 161 क्रोर का जो की बरकर हो गया 272 क्रोर तो काफी ज़्यादा profit भी improve हुआ है sales भी improve हुआ है तो काफी improvement है इन्वल बेसिस पर आप यहाँ पर quarterly basis पर देख सकते हैं money control के website पर यहाँ पर share holding पर click कीजिए तो share holding pattern देख सकते हैं September 2019 में 56% था promoters का holding और June 2020 में 55.91% लगवा constant है promoters holding में कोई खास change नहीं हुआ है उसका बाद JVKS Pharma के आप balance sheet देखना चाहते हैं तो यहाँ पर balance sheet पर आ जाएंगे के पास मात्र 15 करोर का reserve surplus है 1420 करोर का जो की लगातार improve हुआ है मात्र इंट्रेस्ट कमपनी लगवा negligible pay कर ही मात्र 2 करोर 50 लाग का है तो काफी मतलब कम है जो मात्र इंट्रेस्ट पे करती है कमपनी long term borrowing zero है तो मतलब कमपनी भच्च्वाली debt free है कमपनी के उपर काफी कम debt है तो balance rate भी कमपनी का काफी strong है तो इस तरह से आप कमपनी के fundamental को जान सकते है technical chart read कर सकते है कमपनी का क्या levels है किस price पे आपको उसमें पोजिशनर टेरिंग करना है मतलब कब कब आपको उसमें investing करने के लिए कब कितना share आपको buy करना है और कितने समय के लिए hold करना है किस price तक के लिए hold करना है तो इन सारी चीजों का आप technical chart के मदद से देख सकते हैं और fundamentals आपको support करता है कि company invest करनी चाहिए या नहीं company जब fundamental होगा तभी उसका stock जो है move करेगा तो दोस्तों उमीद करते हैं इस वीडियो helpful लगा होगा तो वीडियो को like और share जरूर किजिएगा चैनल पर पहली बार है सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लिजिएगा